सुप्रभात विद्यार्थी मित्रों, कैसे हो आप सब? आज दिनांक है सात जुलाई 2020। विद्यार्थी मित्रों, इसके अगले वाले वीडियो के अंदर हम लोग कक्षा पाँच हिंदी के अंदर Soch Apni Apni यह इकाई चल रही है। विद्यार्थी मित्रों, इसके अगले वाले वीडियो में मैंने आपको एक कहानी दिखाई थी, आपको शायद याद होगा। वह कहानी के अंदर एक व्यापारी था, उसका टोपियों का व्यापार था। वह गांव-गांव जाकर टोपियां बेचता था। वह हर रोज टोकरी लेकर निकल पड़ता था। एक दिन वह निकला, बीच रास्ते दोपहर हो गई। गर्मी के कारण वह एक पेड़ के नीचे टोकरी रखकर सो गया। विद्यार्थी मित्रों, आपको मैंने जो कहानी दिखाई थी कल, वह यही कहानी है। नहीं, कल नहीं, इसके अगले वाले वीडियो में मैंने जो कहानी दिखाई थी वह यही कहानी है। उसमें आपने देखा होगा कि एक व्यापारी था, वह टो-, टोपियों की टोकरी लेकर गांव-गांव टोपियां बेचने के लिए निकल पड़ता था और बीच रास्ते में दोपहर हो गई और गर्मी के कारण वह एक पेड़ के नीचे टोकरी रखकर सो गया। पेड़ के ऊपर बंदर रहते थे, जो आपने देखा होगा। व्यापारी को गहरी नींद में देखकर बंदर ने क्या किया, तो बंदर सारी टोपियां ले गए। व्यापारी की आंख खुली, उसने देखा कि उसकी सारी टोपियां बंदर ले गए हैं। उसे कुछ समझ नहीं आया कि क्या किया जाए। तब उसे युक्ति सूझी। उसने अपनी टोपी निकालकर नीचे फेंकी। अब आपको तो पता ही है कि बंदरों की आदत होती है अनुकरण करना, तो बंदरों ने भी अनुकरण करते हुए सारी टोपियां नीचे फेंक दी। व्यापारी अपनी टोपियों को लेकर भरकर वहां से चला गया। विद्यार्थी मित्रों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जब कभी भी हम कोई परेशानी में फंसे तो हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।
हमें क्या करना है, बस सोचना है कि बस इस, इस परेशानी से हम कैसे निकले। अब विद्यार्थी मित्रों, इस कहानी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए, यह हम देखेंगे। पहला, व्यापारी क्या ले जा रहा है? तो उसका जवाब है, व्यापारी टोपियों की टोकरी ले जा रहा है। दूसरा, पेड़ के ऊपर कौन है? तो विद्यार्थी मित्रों, पेड़ के ऊपर बहुत सारे बंदर हैं। व्यापारी टोकरी कहाँ रखता है? व्यापारी टोकरी पेड़ के पास रखता है। व्यापारी क्या कर रहा है? व्यापारी पेड़ की छाया में आराम कर रहा है। विद्यार्थी मित्रों, आपने देखा होगा कि व्यापारी थक गया है, इसलिए वह आराम कर रहा था। बंदरों ने टोपियों का क्या किया? तो बंदरों ने नीचे आकर एक एक कर सारी टोपियां पहन ली। बंदरों ने क्या किया? सारी टोपियां पहन ली और पहनकर कहाँ चढ़ गए? वापिस से पेड़ पर चढ़ गए। बंदर, अ, अगला प्रश्न है, बंदरों ने टोपियों, टोपियां क्यों फेंक दी? विद्यार्थी मित्रों, आप सोचो कि बंदरों ने टोपियां क्यों फेंक दी। तो मैंने आगे बात की थी कि बंदरों का स्वभाव होता है अनुकरण करना। क्या करना? अनुकरण करना। तो चलो इसका उत्तर हम देखते हैं। बंदरों का स्वभाव होता है अनुकरण करना। जब व्यापारी ने अपने सिर से दो बार टोपी उतारकर नीचे फेंकते हुए देख, जब व्यापारी ने अपने सिर से दो बार टोपी उतारकर नीचे फेंकते हुए देख, बंदरों ने अपनी सारी टोपियां नीचे फेंक दी। विद्यार्थी मित्रों, इस तरह व्यापारी, व्यापारी ने अपनी सारी टोपियां उठा ली और वह भरकर चला गया। विद्यार्थी मित्रों, इस कहानी की सीख मैंने आपको कही। अब उसके बाद यह जो इकाई है Soch Apni Apni, इसका स्वाध्याय अभी अधूरा है। इसके अगले वाले वीडियो के अंदर हम लोग इसके स्वाध्याय के बारे में जानेंगे। विद्यार्थी मित्रों, इस कहानी का नाम हम लिख देते हैं। इस कहानी का नाम है व्यापारी की सूझ। विद्यार्थी मित्रों, इस कहानी का के और कई नाम हो सकते हैं, जैसे कि व्यापारी और बंदर, बंदरों का अनुकरण, ऐसे कई नाम हो सकते हैं। चलो तो विद्यार्थी मित्रों, अब मुझे रजा दो, आज्ञा दो जाने के लिए, ठीक है। और एक बात, आप सब अपना ख्याल रखना, ठीक है, और बाहर मत निकलना। चलो विद्यार्थी मित्रों, मिलेंगे फिर अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए ये सब अप, अपनी नोट के अंदर आप अच्छी तरह से लिख लेना, ठीक है विद्यार्थी मित्रों। चलो।